जियोपॉलिटिक्स में न तो कोई किसी का दोस्त होता है और न ही परमानेंट दुश्मन होता है। अमेरिका और रूस के खुफिया प्रमुख एक दूसरे से मिल रहे हैं। जहां एक तरफ ये हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ एकदम से आश्चर्यचकित करते हुए चीन ने रूस के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया जी ट्वेंटी मीटिंग में। क्या इसीलिए पुतिन इस मीटिंग में नहीं आए थे? आखिर चीन ने ये कौन सा खेल खेल दिया? जहां ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ क्या पीओके में अब रूस की एंट्री हो रही है? जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। जियोपॉलिटिक्स में ना कोई परमानेंट दोस्त नहीं होता है और ना ही परमानेंट दुश्मन होता है। बस देश अपने अपने हितों को देखते हैं और जो देश अपने हितों को देखते हैं उसे सफल कराने की ओर बढ़ते हैं, वही देश आगे भी बढ़ता है। ये अभी आपको देखने को मिल जाएगा। पहली बात तो ये कि चीन ने एक धमाकेदार धोखा दिया है रूस को, पर उससे पहले ये जान लीजिए कि रूस यूक्रेन की लड़ाई चल रही है और इसी बीच सोमवार को अमेरिकी खुफिया एजेंसी सीआईए और रूसी खुफिया एजेंसी के प्रमुखों के बीच बैठक होती है। युद्ध शुरू होने के बाद ये पहली बार है जब एक हाई लेवल बैठक हुई है, हाई लेवल मीटिंग हुई है। सीआईए प्रमुख बिल बर्न्स और एसबीआर के प्रमुख हैं सर्गेई नारिस्किन। इन्होंने तुर्की की राजधानी अंकारा में एक बैठक की और इसकी पुष्टि भी की है। जो रूस की सरकारी न्यूज एजेंसी है टास, उसने बताया कि हाँ ये बैठक हुई है। अब इस बैठक में जो बाहर निकलकर खबर आई उसमें यही कहा गया कि हमने ये तय किया कि परमाणु हथियार इस्तेमाल नहीं होने चाहिए युद्ध में, इसके परिणाम बहुत भयानक होंगे और जो अमेरिकी कैदी हैं रूस के अंदर उन्हें रिहा करें, हम रूसी कैदी को रिहा करेंगे और वो अमेरिकी कैदी को रिहा करें। हमने युद्ध रोकने ओकने के लेकर कोई भी बात नहीं की है। अब ये जो हाई लेवल की मुलाकात हुई इसके पीछे एक कारण जान लीजिए आप। सीआईए के जो ये प्रमुख है बर्न्स, इन्हें पहले भी रूस भेजा गया है, यहाँ तक कि पुतिन से बर्न्स ने बात भी की है। रूस यूक्रेन का युद्ध 24 फरवरी को शुरू हो गया और तब से लेकर अब ये पहली ऐसी लेवल की मीटिंग है जिसे आधिकारिक तौर पर बताया गया। बर्न्स को खास तौर पर इसलिए अमेरिका भेजता है या मीटिंग करवाता है क्योंकि ये बर्न्स रूस में अमेरिका के राजदूत भी रह चुके हैं। अब जरा सोचिए, सीआईए का प्रमुख यानी एक जासूस को राजदूत बनाकर अमेरिका ने रूस में तैनात किया। खैर माजरा समझिएगा, एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ चीन की तरफ से एक अजीब ही बयान आ रहा है। पुतिन ने शी जिनपिंग से झूठ बोला था। वैसे आपको बता दें, जी ट्वेंटी में करीब तीन साल बाद, एक तो तीन साल बाद ही वो अपने घर से बाहर जिनपिंग निकला है और मीटिंग वगैरह अटेंड कर रहा है। इससे पहले तक उसने पहले ये मजबूत कर लिया कि मेरी कुर्सी कहीं नहीं जाए, उसके बाद वो चीन से बाहर निकला। लेकिन चीन से बाहर जी ट्वेंटी की बैठक में इस तरीके की बात हो जाएगी ये बिल्कुल भी नहीं सोचा गया था। आपको याद होगा जब विंटर ओलंपिक कर रहा था China, तब पहुंचे थे राष्ट्रपति पुतिन और तब वहां से ऐलान किया था चीन और रूस ने कि हमारी जो दोस्ती होगी वो नो लिमिट। अब उस मीटिंग में चीन के चार और अधिकारी भी शामिल हुए थे। उन चार अधिकारियों ने जिनपिंग और पुतिन की बात सुनी थी, जिसके बाद बहुत सारे ऐलान हुए और वहां से लौटते ही पुतिन ने फिर शुरू कर दिया था युद्ध। फरवरी के महीने में शी जिनपिंग और व्लादिमीर पुतिन की बैठक हुई और आगे बढ़कर इन्होंने युद्ध शुरू कर दिया। अब इस जी ट्वेंटी की मीटिंग में जो अधिकारी थे उन्होंने फाइनेंशियल टाइम्स को एक इंटरव्यू दिया और इसमें ये कहा कि पुतिन ने जिनपिंग से झूठ बोला था, पुतिन ने सच्चाई नहीं बताई थी। अगर पुतिन ने सच्चाई बता दी होती तो चीन ऐसी अजीब स्थिति में नहीं फंसता। अधिकारी ने कहा कि यूक्रेन में 6000 से ज्यादा चीनी नागरिक थे और उनमें से कई नागरिकों की मौत हो गई। उन्हें युद्ध के दौरान यूक्रेन से निकालने में वो मारे गए। हम इन डेटा को सार्वजनिक नहीं कर रहे हैं। लेकिन जिनपिंग के करीबी दोस्त रहने के बावजूद पुतिन ने हमें झूठ कहा, हमें सच नहीं बताया। और ये मामला क्या चीज का था तो आपको बता दें, चीन का ये कहना है कि रूस ने हमें ये नहीं बताया कि वो हमला करने जा रहा है, हम ऐसी परिस्थिति में नहीं फंसते। और इसी चीज को लेकर ये चार अधिकारी खुलासा कर रहे हैं। क्या दुनिया के सामने चीन अपने आप को ठीक करने की सही छवि दिखाने की कोशिश कर रहा है? सीसीपी का जो अभी का हाल है ना, शी जिनपिंग ने सिर्फ अपने वफादारों को अपनी टीम में रखा है और ये वो वफादार हैं जो ये मानते हैं कि रूस के साथ चीन को अपना संबंध मजबूत करना चाहिए, अपने व्यापार को बढ़ाना चाहिए और जो प्रतिबंध लगा हुआ है रूस के ऊपर उन्हें विफल करने में मदद करना चाहिए चीन को। अमेरिका ने जो टेक्नोलॉजी प्रतिबंध लगाए हैं उसको भी खत्म करना चाहिए। अब ये लोग ये मानते हैं कि अमेरिका ताइवान लेने के क्रम में सबसे बड़ा बाधा है, इसलिए अमेरिका को ही दुश्मन मानना चाहिए, न कि रूस को। लेकिन अभी जो निकलकर सामने आ रहा है उसमें तो ऐसा लग रहा है जैसे कि चीन अपनी विदेश नीति को बदल रहा है, रूस का साथ छोड़कर एक बार फिर अमेरिका का साथ क्या पकड़ रहा है। इस तरीके से सार्वजनिक तौर पर जिस तरीके से चीन ने पहले बोला कि रूस परमाणु हथियारों का इस्तेमाल न करे और उसके बाद अब चीन ये कह रहा है कि पुतिन ने झूठ बोला, तो ये थोड़ा सा अजीब जरूर लग रहा है। क्या रूस के प्रति विदेश नीति को पूरी तरीके से बदल रहा है चीन? वैसे आपको बता दें, चीन के मन में क्या चल रहा है ना, ये अभी बिल्कुल भी निकलकर सामने नहीं आ रहा है। क्या चीन रूस के ऊपर एक खास दबाव बनाना चाह रहा है? क्योंकि एक रिपोर्ट ऐसी आई है जिस रिपोर्ट ने हड़कंप मचा दिया है। 2016 की घटना को याद दिलाना शुरू कर दिया है। अभी हम सभी जानते हैं कि चीन और पाकिस्तान को सबसे बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है और वो मुश्किल क्या है? वो मुश्किल है सीपेक अब तबाह हो गया है। चीन की नौबत ऐसे आ गई है कि चीन ने लाख कोशिशें कर ली, लेकिन सीपेक से फायदा तो दूर, चीनी नागरिक सीधे सीधे ऊपर पहुंच रहे हैं, यानी चीन को अलग से नुकसान हो रहा है। लाख कोशिशों के बावजूद चीन और पाकिस्तान इस परिस्थिति को संभाल नहीं पा रहे हैं। पीओके एरिया, बलूचिस्तान एरिया, यहाँ पर बहुत ज्यादा बवाल हो रहा है। किसी तरीके से भी चीन सीपेक को अपने हाथ से निकलने देना नहीं चाहता है। इसलिए 2016 में जब नवाज शरीफ गए हुए थे रूस, तब रूस से उन्होंने बातचीत की थी कि आप सीपेक परियोजना में एंट्री ले लो ताकि रूस से अफगानिस्तान, अफगानिस्तान से पाकिस्तान, पाकिस्तान से China, ये एक रूट बन जाए। पर उस समय रूस ने नहीं साथ दिया, इसलिए साथ नहीं दिया क्योंकि पीओके जिस एरिया से सीपेक गुजरता है उसके खिलाफ में है भारत। हाल ही में रूस ने एक मैप रिलीज किया था जिस मैप में पीओके और अक्साई चीन दोनों को भारत का हिस्सा दिखलाया गया था। तो क्या अब रूस सीपेक में शामिल होगा? खबरें तो कुछ ऐसी ही कह रही हैं कि चीन चाहता है, पाकिस्तान चाहता है कि रूस इस सीपेक में शामिल हो जाए ताकि अफगानिस्तान को कंट्रोल करके सीपेक को बहाल किया जा सके। लेकिन ये एक प्रोपेगेंडा भी हो सकता है क्योंकि इस वक्त रूस बहुत अच्छे से जानता है सीपेक को लेकर अगर वो आगे बढ़ता है तो ये भारत के साथ एक बड़ा धोखा होगा। वैसे आपको क्या लगता है, क्या रूस ऐसा करेगा या सिर्फ ये प्रोपेगेंडा है? comment कर अपनी राय जरूर बताएं।